और अब बात करते हैं बड़ी खबर की। कंगना पर विवादित पोस्ट का यह पूरा मामला है। NCW के चुनाव आयोग से शिकायत कर दी है। आपको बता दें कि सुप्रिया श्रीनेत के द्वारा एक विवादित पोस्ट किया जाता है कंगना रनौत के लिए, जिसके ऊपर कंगना रनौत भी पलटवार करती हैं। दरअसल कंगना रनौत को सीट दी जाती है, उसको लेकर यह पोस्ट किया गया और यह पोस्ट भी आपकी स्क्रीन पर है। हालांकि सुप्रिया श्रीनेत बाद में ये पोस्ट करती हैं और कहती हैं कि उनका अकाउंट हैक कर लिया गया था और जो लोग उनको जानते हैं वो जानते हैं कि सुप्रिया श्रीनेत ऐसा नहीं करेंगे, लेकिन फिलहाल ये विवाद थमने का नाम नहीं ले रहा है। और ज्यादा जानकारी के साथ में हमारी सहयोगी महिमा सिंह कंवर हमारे साथ न्यूज रूम से जुड़ गई है। महिमा, क्या कुछ जानकारी आपके पास, क्योंकि सुप्रिया श्रीनेत तो, तो सीधे तौर पर इंकार कर दिया है कि मेरा अकाउंट तो हैक हो गया था और हैकर्स ने ये पोस्ट किया, मैंने किया ही नहीं था, मैं ऐसी नहीं हूं।
हिमाचल प्रदेश की मंडी लोकसभा सीट जहां से भारतीय जनता पार्टी ने चुनावी रण में पंगा क्वीन यानी कि कंगना रनौत को उतारा है। हालांकि कांग्रेस पार्टी की तरफ से भी उस सीट पर उम्मीदवारी नहीं बताई गई कि कौन वहां से चुनावी रण में उतरता हुआ नजर आएगा, लेकिन जैसे ही कंगना रनौत को लेकर लिस्ट में जानकारी आती है या फिर उनका ऐलान होता है, तभी से हम देख रहे हैं कि सोशल मीडिया, आपका इंस्टाग्राम हो या फिर ट्विटर हो, दोनों जगहों पर ही लगातार पॉजिटिव कॉमेंट्स भी सामने आ रहे हैं, नेगेटिव कॉमेंट्स भी सामने आ रहे हैं। अब कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता जब पोस्ट करती है, जिसमें आप देख ही रही हैं, बोलने में भी शर्म आ रही, ऐसा कैप्शन लिखा गया है उसमें। जैसे ये पोस्ट सामने आया तो हमने देखा कि हिमाचल प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री, केंद्रीय मंत्री, लगातार भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता ये कहते हुए नजर आए कि हिमाचल की बेटी का अपमान आप ऐसे नहीं कर सकती हैं। हालांकि अब सुप्रिया श्रीनेत ने उसके तीन घंटे बाद ये कह दिया कि उनका पैरोडी अकाउंट ट्विटर पर बनाया गया था और जो उनका पैरोडी अकाउंट ट्विटर पर बनाया गया वहीं से वो पोस्ट किसी ने कॉपी कर लिया और उनके सोशल मीडिया पर डाल दी। यानी कि वो ये कह रही हैं कि उनकी जो टीम है उन्हीं की टीम में से किसी ने ये पोस्ट डाल दिया है। हालांकि वो ये पता करने की कोशिश कर रही हैं कि किसकी तरफ से ये पोस्ट डाला गया, लेकिन कई सवाल खड़े यहाँ पर इसलिए होते हैं साक्षी कि एक तो आपकी टीम होती है और बगैर आपके अप्रूवल के कोई ऐसी पोस्ट डाल ही नहीं सकता है।
हम्म।
तो अब देखना ही होगा, जांच का विषय तो है क्योंकि अब शिकायत भी फिलहाल कर दी गई है, लेकिन अब मामला बहुत ज़्यादा गर्माता जा रहा है कि आखिर इस तरह का पोस्ट क्यों किया गया और लोग काफ़ी ज़्यादा गुस्से में हैं।
हम्म।
साक्षी,
महिमा, क्या इस एंगल से भी जांच पड़ताल की जाएगी कि क्या वाकई में उनका अकाउंट हैक हुआ था या सिर्फ वो ये कह रही हैं कि उनका अकाउंट हैक हुआ था? क्योंकि अकाउंट अगर हैक हुआ था तो इतनी जल्दी रिकवर कैसे हुआ, और हैक होने के तुरंत बाद उन्होंने इंफॉर्मेशन क्यों नहीं दी, और जब ये विवाद बढ़ता है तब वो ये आकर क्यों कहती हैं कि मेरा अकाउंट हैक हो गया था और वहां से पोस्ट किया गया?
हम्म। साक्षी, जो वीडियो में वो बात कह रही हैं, क्योंकि सुप्रिया श्रीनेत ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर ही वीडियो के जरिए बताया और वो ये नहीं कह रही कि उन्होंने उनका अकाउंट हैक हुआ था। उनका ये कहना है कि जैसे फेक अकाउंट बनते हैं, मान लीजिए एग्जाम्पल के तौर पर शुभमन गिल का किसी ने फेक अकाउंट बनाया तो पैरोडी उसमें लिख के आता है, हालांकि उसमें ब्लू टिक होता है।
हम्म।
तो वो ये कह रहे हैं कि मेरा पैरोडी अकाउंट ट्विटर पर किसी ने बनाया, वहां पर ये पोस्ट थी, वहीं से किसी ने कॉपी करके मेरी टीम में से ही डाल दिया है। तो बेसिकली उनकी टीम के कोई मेंबर होगा, पाँच छः लोग होंगे, मान लीजिए उनमें से किसी एक ने पोस्ट डाली, लेकिन उन्हीं के अकाउंट से डाली गई है। वो वीडियो में ये साफ दे रहे, सफाई दे रही हैं कि वो पता करने की कोशिश करें कि इन पाँच छः लोगों में से किसने वो पोस्ट किया है।
हम्म।
तो बेसिकली वो कह रहे हैं कि हैक नहीं हुआ अकाउंट, उनकी टीम के लोगों ने डाला है, लेकिन वो कॉपी करके डाला है। कई सवाल यहाँ पर खड़े होते हैं क्योंकि इसी जगह से अब कांग्रेस पार्टी का उम्मीदवार का ऐलान जल्दी होना बाकी है कि कौन वहां से होता है।
हम्म।
हालांकि कांग्रेस पार्टी का गढ़ वो रहा है, लेकिन पिछली बार साल 2019 में भारतीय जनता पार्टी की उम्मीदवारी की, उम्मीदवार की जीत हुई थी वहां से रामस्वरूप शर्मा की।
हम्म।
इस बार देखना कि होगा कि किसकी जीत होती है, लेकिन फिलहाल मामला बहुत ज्यादा गर्माता जा रहा है क्योंकि अब शिकायत भी इसको लेकर के फिलहाल हो चुकी है। साक्षी।
महिमा, क्या आपको लगता है कि आने वाले समय में कांग्रेस ने एक बार फिर से अपने पैर पर कुल्हाड़ी मार ली है? क्योंकि ये बड़ा बड़ी बात यहाँ पर सुप्रिया श्रीनेत के द्वारा कही गई है और कंगना रनौत ने जब इसके ऊपर रीट्वीट किया और इसको रीपोस्ट करके अपनी अपनी प्रतिक्रिया जाहिर की, उन्होंने कहा कि 20 साल के करियर में मैंने कई सारी महिलाओं के किरदार निभाए हैं और अंतिम में वो जो लाइन लिखती है उनके द्वारा कहा जाता है every women deserves her dignity. तो क्या कांग्रेस के लिए आने वाले दिनों में बहुत बड़ा चैलेंज और बहुत बड़ी मुसीबत ये एक ट्वीट बनने वाला है सुप्रिया श्रीनेत के द्वारा, क्योंकि सुप्रिया श्रीनेत कांग्रेस की एक बड़ी प्रवक्ता के तौर पर देखी जाती हैं।
हम्म। आप बिल्कुल सही कह रही हैं, एग्जैक्टली मैं भी ये बात बोलने वाली थी कि अब इसका खामियाजा हो सकता है कि भुगतना पड़े विपक्षी गठबंधन को, क्योंकि हम इससे पहले भी साक्षी कई बार देखते आए हैं, फिर चाहे कांग्रेस पार्टी हो या फिर साउथ के कोई विपक्षी नेता हो, वो लगातार महिलाओं पर कई बार हम देखते हैं कि सनातन धर्म पर टिप्पणी कर देते हैं और ठीक चुनाव से पहले जब आप इस तरह की टिप्पणी करते हैं, आपको इस तरह इस तरह की टिप्पणी करने से बचना चाहिए क्योंकि इसका खामियाजा सिर्फ और सिर्फ आपकी पार्टी को ही भुगतना पड़ेगा। अब अगर बात करें, हिमाचल के लोगों में काफ़ी ज़्यादा रोष है, हिमाचल की बेटी है कंगना रनौत, इस तरह की बातें फिलहाल वहाँ के लोग करें। मैं आम लोगों की भी बात कर रही हूँ, मैं ऑफिसर्स की बात भी कर रही हूँ, मैं यहाँ पर नेताओं की बात भी कर रही हूँ।
हम्म।
तो जाहिर तौर पर हो सकता है कि अब खामियाजा इस सीट से भुगतना पड़े कांग्रेस पार्टी को और बाकी अलग अलग जगहों पर भी जो कि कंगना रनौत के फैंस भी है वो उनको काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हैं, तो अन्य राज्यों में भी इसका असर देखने को मिल सकता है।
हम्म। हम्म।
हालांकि इस तरह की टिप्पणी करने से तो बचना ही चाहिए, फिर चाहे कोई भी वो नेता हो, फिर चाहे बीजेपी का नेता हो या फिर कांग्रेस पार्टी का या किसी और पार्टी का।
हम्म। कांग्रेस ने अपने अभी तक अपना उम्मीदवार घोषित नहीं किया है, ऐसे में बीजेपी से कंगना रनौत मंडी से लोकसभा चुनाव लड़ने जा रही हैं, क्या बढ़त मिलती हुई भी नजर आएगी? क्योंकि ये मुद्दा बेहद बड़ा है और लगातार आप कह भी रही हैं कि लोगों ने अभी से आलोचना करना शुरू कर दिया है सुप्रिया श्रीनेत की और कांग्रेस के विरोध में जो तमाम लोग हैं वहां पर नजर आ रहे हैं। समीकरण क्या कुछ सियासी बनते हुए नजर आ रहे हैं इस प्रतिक्रिया और इस पोस्ट के बाद में?
देखिए, समीकरण मुझे लगता है कि इतने ज़्यादा चेंजेस नहीं हो सकते क्योंकि मंडी लोकसभा सीट की मैं अगर आपको जानकारी दूं, ये प्रॉपर जो पूरा एरिया मंडी लोकसभा सीट का, ये कांग्रेस पार्टी का गढ़ रहा है। इससे पहले हमने देखा है सिर्फ एक बार भारतीय जनता पार्टी को जीत मिली थी साल 2019 के चुनाव में, वो भी काफ़ी ज़्यादा मार्जिन था, लेकिन आशीष शर्मा वहां से चुनावी रण में थे। लेकिन देखिए, अगर फिर से एक बार प्रतिभा सिंह जो कि कांग्रेस पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष भी हैं, अगर पार्टी उनको चुनावी रण में उतार देती है तो कांटे की टक्कर यहाँ पर होगी, क्योंकि प्रतिभा सिंह भले ही वो मंडी वाली जगह है, जो वो वाला एरिया है मंडी वाला, वहां से अगर वो उनको कम भी वोट्स मिलते हैं, लेकिन रामपुर बुशहर हो गया, आपका शिमला से ऊपरी वाला इलाका हो गया, वहां से प्रतिभा सिंह को हमेशा से कांग्रेस पार्टी को ज्यादा वोट पड़ते आए हैं, क्योंकि वो वीरभद्र सिंह की वजह से उनको काफी ज्यादा वोट पड़ते हैं।
हम्म।
तो मुझे लगता है कि फिफ्टी फिफ्टी हो सकता है, बराबरी का मुकाबला तो जरूर रहेगा, मतलब थोड़ा नुकसान होगा कांग्रेस पार्टी को, लेकिन फिर भी अगर प्रतिभा सिंह को टिकट देती है कांग्रेस पार्टी तो वो कवर हो जाएगा, कोई और होता है तो फिर घाटा तो जरूर होगा, ये मुझे लग रहा है।
हम्म। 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 अच्छा महिमा, बीजेपी की अगर रणनीति को देखें और बीजेपी के इतिहास को देखें, चाहे वो मोदी के लिए चौकीदार वाला बयान हो, मैं भी चौकीदार मुहिम चलाई गई, उसके बाद मोदी के परिवार को लेकर जब लालू प्रसाद ने कमेंट किया तो मोदी का परिवार मुहिम चलाई गई, इसके बाद जब मंडी में भाव को लेकर, कंगना रनौत को लेकर इस तरीके की बात की जा रही है, क्या बीजेपी एक और नई स्ट्रैटेजी और एक और नए नारे के साथ में सामने आ सकती है? और अगर कंगना रनौत की बात करें तो वो आगे क्या कुछ एक्शन लेती हुई नजर आने वाली है?
मुझे लग रहा है कि उनकी टीम ने ऑलरेडी शिकायत फिलहाल कर दी है। ये इस पूरे मसले को पूरी तरह से भुनाएंगे अभी हिमाचल में। आ, ये रणनीति रही है हमेशा से भारतीय जनता पार्टी की, कुछ भी उन पर अगर आ, एक्शन लिया जाता है या कोई भी टिप्पणी की जाती है तो वो उसको अपने ऊपर लेकर के इस तरह से आ, उस पूरे मामले को इतना ज़्यादा घुमा देते हैं कि वो विपक्ष पर ही भारी पड़ जाता है। तो एक बार फिर से गलती हो गई है सुप्रिया श्रीनेत से, हालांकि वो ये कह रही कि मेरी तरफ से ऐसी भी कोई गलती नहीं हुई, मेरी टीम की किसी व्यक्ति की तरफ से ऐसा किया गया है, मैंने आज तक कभी महिलाओं को लेकर ऐसी टिप्पणी की ही नहीं है। लेकिन कहीं ना कहीं अब नुकसान तो होने वाला है, गलती की है तो इसका आपको नतीजा तो भुगतना ही पड़ेगा। तो ऐसा लग रहा है कि हिमाचल प्रदेश में फिलहाल आने वाले समय में और ज़्यादा भूचाल आने वाला है, लेकिन बस इंतजार अब ये कि कांग्रेस पार्टी का उम्मीदवार कौन होता है, क्योंकि जब ये क्लियर हो जाएगा साक्षी कि कांग्रेस पार्टी का उम्मीदवार कौन होगा तभी पता चल पाएगा कि आखिरकार अब क्या समीकरण मंडी लोकसभा सीट में बनने वाले हैं।
हम्म। हम्म। ठीक है महिमा, जानकारी आपने दी। NCW ने फिलहाल चुनाव आयोग से शिकायत भी कर दी है। बहुत बहुत शुक्रिया महिमा आपका जानकारी देखने के लिए, देने के लिए। लगातार इस पूरे मामले के ऊपर नजरें हमारी बनी हुई।